नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको smart looking plain kurta design share करने वाली हूँ। इस प्लेन कुर्ते में मैंने प्लेट्स बनाई है, Button Placket भी बनाया है। इसके सारे स्टेप्स फॉलो करने के लिए आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। सारी डिटेल्स मैंने इसमें शेयर की हैं। फ्रेंड्स, इस kurti को बनाने के लिए मैंने सवा दो मीटर कॉटन फ्लैक्स कपड़ा यूज़ किया है। ये कपड़ा देखिए इस तरीके से थोड़ा दानेदार कपड़ा होता है और ये प्योर कॉटन में आता है। आप इसे पैंट्स या इस तरीके का प्लेन कुर्ता बना सकते हैं। और अगर आप ये परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर मुझे व्हाट्सअप करें। अब कपड़े को पूरा खोलें और इसे पहले लंबाई में फोल्ड करें। लंबाई में फोल्ड करने के बाद यहाँ से हम kurti की जो लेंथ है वो मेज़र करेंगे। यहाँ kurti की लेंथ सवा दो मीटर कपड़े में से 42 इंच निकलेगी, तो 44 इंच लंबा हमने यहाँ से कपड़ा ये ले लिया है। अब इसको हम पहले आधा आधा करके कट करेंगे। अब इसमें से पहले एक पैनल को हटा दें और एक पैनल को साइज़ के हिसाब से फोल्ड करें, जैसे हम स्ट्रेट kurti में फोल्ड करते हैं। यहाँ हिप मेज़रमेंट है 42, तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ 12 इंच तक फोल्ड कर लिया है। साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लें। अब कपड़े का जो दूसरा हिस्सा हमने कट किया है उसको इससे करीब पाँच इंच एक्स्ट्रा लेंगे, मतलब सत्रह इंच। उसको इस तरीके से फोल्ड करना है। फोल्डिंग के बाद ये इस तरीके से ढाई इंच एक्स्ट्रा आएगा। इसमें भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हटा दें। दोनों हिस्सों पर इस तरीके से सेंटर में कट लगा दें। अब जो छोटा वाला हिस्सा है जो हमने 12 इंच फोल्डिंग का लिया है उसमें से हमें बैक पैनल कट करना है। शोल्डर साढ़े सात इंच मैंने लिया है, आधा इंच हमें ड्रॉप लेना है। जो हमने शोल्डर की चौड़ाई ली है वही आर्म होल लेंथ लेनी है। यहाँ साढ़े सात इंच आर्म होल लेंथ मैंने ली है। यहाँ चेस्ट लाइन है थर्टी एट, उसका चौथा भाग करें और सिलाई का इसमें ऐड कर लें। अब देखिए इस तरीके से आर्म राउंड का शेप दे दें। अब शोल्डर से करीब पंद्रह इंच नीचे हम वेस्ट लाइन के लिए मार्किंग करेंगे। वेस्ट लाइन है थर्टी टू, उसका चौथा भाग कर लें और उसमें भी सिलाई का ऐड करें। इन दोनों निशानों को इस तरीके से मिला लें। अब शोल्डर लाइन से करीब बाईस इंच नीचे आएगी हिप लाइन। हिप मेज़रमेंट है फोर्टी टू, उसका चौथा भाग करके उसमें भी सिलाई का ऐड कर लें।
अब इन निशानों को इस तरीके से बॉडी शेप में मिला लें। अब देखिए जो अंदर वाली लाइन है ये सिलाई के लिए है और जो बाहर वाली है वो कटिंग के लिए है। गले की चौड़ाई हम पौने तीन इंच लेंगे और जो आधा इंच हमने ड्रॉप लिया था उसको शोल्डर स्लोप में इस तरीके से मिला लें। गले की लंबाई हम यहाँ दो इंच लेंगे। यहाँ पर राउंड नेक का शेप दे दें। यहाँ से स्लिट के लिए मैंने इसे बिल्कुल सीधा रखा है, जैसे स्ट्रेट kurti कट करते हैं इस तरीके से इस बैक पैनल को कट कर लें। जहाँ तक हमें स्लिट बनानी है वहाँ पर हम इस तरीके से निशान लगा देंगे। अब जो हमने फ्रंट पैनल के लिए कपड़ा कट किया हुआ था उसमें हमें इस तरीके से पौने तीन इंच चौड़ा और पाँच इंच लंबा राउंड नेक कट करना है। अब देखिए इसमें Button Placket बनाने के लिए इस तरीके से मैंने ये पेस्टिंग पेपर कट किया हुआ है। Button Placket का पैटर्न मैंने पहले भी शेयर किया हुआ है, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब कपड़े को सीधा रखें, सीधे साइड पे इस तरीके से placket को स्टिच करके इस तरीके से placket को तैयार करें। अब इस placket को पूरा कंप्लीट करने के लिए एक सीधी पट्टी लें। placket के नीचे हम इस सीधी पट्टी को देखिए इस तरीके से सेट करेंगे। यहाँ से पहले हमें सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पर इस तरीके से लूप्स लगाएंगे। लूप्स लगाने के बाद placket का दूसरा साइड भी बंद कर लेना है। placket तैयार करने के बाद अब हम यहाँ पर प्लेट्स बनाएंगे। जो हमने एक्स्ट्रा पाँच इंच कपड़ा लिया है वो प्लेट्स के लिए लिया था। अब देखिए नेक के दोनों तरफ इस तरीके से दो इंच पे निशान लगाएं। अब इस निशान को इस तरीके से पंद्रह इंच लंबा कर लें। पंद्रह इंच तक हमें यहाँ पर प्लेट्स बनानी है। देखिए अब इन निशान को अच्छे से बिल्कुल कपड़े को सीधा करके और इसे अच्छे से फोल्ड कर लें। अब यहाँ पर प्लेट्स बनाने से पहले इस तरीके से आयरन करके और क्रीज बनाएं तो आपको प्लेट्स बनाने में आसानी रहेगी। अब हम यहाँ पर प्लेट्स बनाएंगे। दोनों तरफ इस तरीके से पहले क्रीज बना लें। एक साइड मैंने प्लेट्स बना ली है, अब दूसरी साइड हमें प्लेट्स बनानी है। अब यहाँ पर देखिए जो प्लेट्स का गैप है वो हमें करीब एक इंच रखना है। देखिए दो प्लेट्स के बीच में करीब एक इंच का गैप होना चाहिए। अब देखिए यहाँ एक इंच का गैप देकर दूसरी प्लेट यहाँ पर बनेगी।
अगर आपने पहली वाली प्लेट एकदम परफेक्ट बनाई है तो बाकी जो प्लेट्स हैं वो अपने आप बिल्कुल परफेक्ट बनती जाएंगी। प्लेट्स बनाने के बाद सभी प्लेट्स को आपको एक तरफा करके और अच्छे से आयरन करना है। अब देखिए मैं आपको मशीन पर बता रही हूँ हमें प्लेट्स को कितना चौड़ा रखना है। देखिए प्लेट्स बनाने के टाइम कपड़े को बिल्कुल सीधा रखें। अब हम यहाँ मशीन के पैर जितना चौड़ा प्लेट बनाएंगे। सभी प्लेट्स एक ही साइज़ की बनाएं। यहाँ एक साइड के लिए हमने करीब ढाई इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लिया है, तो उसके हिसाब से हमें यहाँ पर चार प्लेट्स बनानी है। दोनों तरफ चार चार प्लेट्स बनाएं। सभी एक ही साइज़ की होनी चाहिए। कपड़े को बिल्कुल सीधा रखें और इस तरीके से प्लेट्स बनाएं। देखिए पूरा पैटर्न अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इस पैनल को हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। जो बैक पैनल हमने पहले कट किया हुआ है उसको इस तरीके से इसके ऊपर अच्छे से सेट कर लें। अब सेम साइज़ की यहाँ से कटिंग कर लें। बैक पैनल और फ्रंट पैनल दोनों कट हो चुके हैं। अब हम फ्रंट पैनल में नेक की जो साइज़ है उस सेम साइज़ का पेस्टिंग पेपर कट करके यहाँ पर नेक को स्टिच करेंगे। देखिए जैसे हम सिंपल राउंड नेक तैयार करते हैं इस तरीके से दोनों स्ट्रिप को यहाँ पर सिलाई करके ये पूरा फ्रंट पैनल का पैटर्न तैयार कर लें। फ्रंट हमारा रेडी हो चुका है। यहाँ पर बाद में हम वुडन बटन्स लगाएंगे। बैक पैनल का जो नेक है वो सिंपल राउंड नेक तैयार कर लें। स्लीव्स मैंने यहाँ 16 इंच लंबी ली है और साढ़े नौ इंच चौड़ी। यहाँ पैटर्न बनाने के लिए मैंने ये तीन इंच चौड़ी दो पट्टियाँ ली हैं। यहाँ पर हम कनेक्टर लेस लगाएंगे। अब देखिए स्लीव्स का पैटर्न बनाने के लिए हम पहले यहाँ स्लीव्स को सीधा रखेंगे। सीधे साइड में इस कनेक्टर लेस को यहाँ रखें। कपड़े को फोल्ड करके यहाँ सिलाई करेंगे। अब हम इसको पीछे की तरफ घुमाएंगे। देखिए लेस को हमने एक साइड फिक्स कर लिया है। अब जो हमने तीन इंच चौड़ी पट्टियाँ कट की हुई थी उन दोनों को पहले एक साथ जोड़ लें। एक साइड से इस तरीके से फोल्ड करके और इस कनेक्टर लेस को इसके साथ अटैच कर लें।
लेस को यहाँ अटैच करने के बाद इस पट्टी को आगे की तरफ इस तरीके से घुमाएं और यहाँ फोल्ड करके और ये सिलाई कर लें। स्लीव्स का डिज़ाइन भी तैयार हो चुका है। अब बाकी की जो kurti है वो हम स्ट्रेट kurti की तरह कंप्लीट कर लेंगे। देखिए यहाँ स्लीव्स में और kurti के फ्रंट में फ्रंट कटिंग ज़रूर करें। ये प्लेन kurta design आप नैरो पैंट या वाइट लेग्ड प्लाजो के साथ ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये kurta design कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you watching for this video.